नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम गिरिराज सिंह राजावत है। मैं आपको आज हिंदी का पहला टॉपिक अपन पढ़ेंगे वर्ण विचार। अपन हिंदी में चाहे कोई सी भी तैयारी करें, चाहे अपन बात करें राजस्थान SI की बात करें या REET पात्रता या आपका 3rd grade mains है या आप 2nd grade है, ठीक है, या 1st grade, किसी में भी जिसमें अपनी Patwar है, अपनी सीईटी राजस्थान जिसको अपन पात्रता परीक्षा बोलते हैं, उनमें सभी में अपन जो हिंदी आती है उन सभी की तैयारी करने के लिए अपना आज पहला टॉपिक पढ़ रहे हैं। वो अपना फर्स्ट टॉपिक होगा वर्ण विचार। उसको आप ध्यान से समझना, कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो आराम से देखो। सबसे पहले अपन आज का टॉपिक पढ़ेंगे वर्ण विचार। वर्ण विचार, वर्ण विचार में सबसे पहले अपन आज बात करेंगे, वर्ण विचार में सबसे पहले दो शब्दों की बात करेंगे। पहला शब्द होगा अपना भाषा और दूसरा शब्द होगा अपना व्याकरण। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं भाषा की। अपने सामने शब्द लिखा हुआ है भाषा। इस भाषा की बात करें तो ये जो भाषा शब्द है अपना, ये भाषा शब्द है वो भास धातु, कौन सी धातु? भास धातु और आप्रत्यय से मिलकर बना है। भाषा शब्द भास धातु और आप्रत्यय से मिलकर बना है। भाषा शब्द में अगर अपन बात करें तो भाषा शब्द है, भाषा शब्द भास धातु, भास धातु व आप्रत्यय से मिलकर बना है, आप्रत्यय से मिलकर बना है, मिलकर बना है। भाषा शब्द भास धातु है और प्रत्यय कौन सा है? आप्रत्यय है, ठीक है। भास धातु है वो कौन? संस्कृत भाषा की धातु है, संस्कृत भाषा की भास धातु है वो संस्कृत भाषा की धातु है। कौन सी भाषा की है? संस्कृत भाषा की धातु है। यदि अपन भाषा शब्द का शाब्दिक अर्थ पूछे तो भाषा शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है कहना। भाषा शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है कहना। लेकिन अगर भाषा की अपन अगर परिभाषा की बात करें, क्वेश्चन अगर को पूछे कि भाषा किसे कहते हैं, तो अपनी भाषा की यदि परिभाषा की बात करें तो भाषा कहते हैं आपस में एक दूसरे से विचार विनिमय करने के माध्यम को भाषा कहते हैं। अगर आपस में अपन आपस में एक दूसरे से विचार विनिमय करते हैं, चाहे वो मौखिक रूप से करें, चाहे वो अपन लिखित रूप से करें, चाहे अपन संकेतों के माध्यम से, जो भी आपस में विचार विनिमय करते हैं उसे अपन क्या कहते हैं? भाषा कहते हैं। क्या कहते हैं? भाषा कहते हैं। यदि अपन भाषा के रूपों की बात करें, अपना क्वेश्चन पूछे, भाषा के भाषा के पांच रूप होते हैं, पांच रूप होते हैं, भाषा के पांच रूप होते हैं। भाषा के रूप होते कितने बताना है? पांच रूप होते हैं। सबसे पहला भाषा का जो रूप होता है वो अपनी होती है राजभाषा। कौन सी भाषा होती है? राजभाषा। इसके बाद दूसरी होता है वो अपनी होती है मातृभाषा। कौन सी भाषा होती है? मातृभाषा।
कौन सी भाषा होती है? मातृभाषा। इसके बाद अपन थर्ड नंबर पे बात करें तो वो अपनी होगी राष्ट्रभाषा। कौन सी भाषा होगी? राष्ट्रभाषा होगी। कौन सी भाषा? राष्ट्रभाषा। यदि अपन चार नंबर पे बात करें तो चार नंबर पे होगी अपनी बोली। क्या होगी? बोली। यानी सबसे पहले राजभाषा, उसके बाद मातृभाषा, उसके बाद राष्ट्रभाषा और थर्ड नंबर चार नंबर पे आती है अपनी बोली। क्या आती है? बोली। तो सबसे पहले राजभाषा, मातृभाषा, राष्ट्रभाषा और अपनी क्या आती है? बोली आती है। उसके अलावा अगर अपन एक और पूछें तो राष्ट्र राजभाषा हो गई, मातृभाषा हो गई, राष्ट्रभाषा हो गई, बोली हो गई। ठीक है, तो ये अपने भाषा के रूप होते हैं। यदि अपन भाषा के प्रकारों की बात करें तो अपने भाषा के मूल रूप से प्रकार होते हैं, वो तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। तो सबसे पहले भाषा का यदि प्रकार की बात करें तो सबसे पहले अपनी भाषा होती है मौखिक भाषा। कौन सी भाषा होती है? मौखिक भाषा, मौखिक भाषा। इसके बाद सेकंड नंबर पे आती है वो अपनी भाषा होती है लिखित भाषा। कौन सी भाषा होती है? लिखित भाषा। यदि अपन थर्ड नंबर पे बात करें तो थर्ड नंबर पे आती है अपनी सांकेतिक भाषा। कौन सी भाषा आती है? सांकेतिक भाषा। तो ये भाषा के तीन प्रकार होते हैं। देखो अपने भाषा के रूप पढ़ रहे थे पांच, सॉरी पांचवें नंबर पे अपना रूप होगा प्रादेशिक भाषा। कौन सी भाषा होगी? प्रादेशिक भाषा, प्रादेशिक भाषा। तो सबसे पहले अपन भाषा के रूपों की बात बात कर रहे थे। सबसे पहले राजभाषा। राजभाषा का शाब्दिक अर्थ है कि अपने भारत देश में राजकाज में प्रयुक्त होने वाली जो भाषा होती है वो कौन सी होती है? राजभाषा होती है। दूसरी है अपनी मातृभाषा। मातृभाषा में मातृ शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है माता की भाषा, यानी माता के द्वारा बालक सबसे पहले, माता का मतलब होता है यहाँ परिवार, कि बालक परिवार से सबसे पहले जो भाषा सीखता है वही उसकी कौन सी भाषा होती है? मातृभाषा। इसके बाद थर्ड नंबर पे पढ़े अपन राष्ट्रभाषा। राष्ट्रभाषा वो होती है जिसमें अपने पूरे देश में लगभग छियासठ प्रतिशत जनसंख्या जिस भाषा को बोलती है वो अपनी कौन सी भाषा होती है? राष्ट्रभाषा। चार नंबर पे आती है भाषा का चौथा रूप होता है वो होती है बोली। बोली क्या होती है? बोली है कि एक छोटे से क्षेत्र में बोले जाने वाला जो भाषा का रूप होता है उसे अपन क्या कहते हैं? बोली कहते हैं। क्या कहते हैं? बोली। इसके बाद अपने पांच नंबर की बात करें तो वो है अपनी प्रादेशिक भाषा। कौन सी भाषा है? प्रादेशिक। प्रादेशिक का मतलब है अपने भारत देश में जितने भी प्रदेश हैं उन प्रदेशों में बोले जाने वाली जो भाषा है वो कौन सी भाषा होगी? प्रादेशिक भाषा है। वर्तमान में अपनी जो प्रादेशिक भाषाओं का वर्णन है वो अपने संविधान की आठवीं अनुसूची, संविधान की आठवीं अनुसूची में की गई है। तो संविधान की जो आठवीं अनुसूची है उसमें प्रारंभ में तो चौदह भाषाओं का वर्णन था। कितनी भाषाओं का था? चौदह भाषाओं का वर्णन था। लेकिन वर्तमान में अपनी आठवीं अनुसूची में बाईस प्रादेशिक भाषाओं का वर्णन है। ठीक है, इसके बाद अपन राजभाषा की बात कर रहे थे तो राजभाषा जो अपनी हिंदी राजभाषा है वो अपनी हिंदी को राजभाषा कब माना गया था? तो अपनी हिंदी को जो राजभाषा माना गया था भैया वो राजभाषा माना गया था चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास।
14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा माना गया था, इसलिए 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस है? हिंदी दिवस। अपना हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है वो अपने को पता है, क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन हिंदी को राजभाषा माना गया था। ठीक है, इसी दिन अपनी हिंदी की जो लिपि मानी गई थी वो देवनागरी लिपि मानी गई थी। कौन सी लिपि मानी गई थी? देवनागरी लिपि। ठीक है, तो अपनी हिंदी की यदि अपने को लिपि पूछे तो हिंदी की लिपि होती है देवनागरी लिपि। अब अपन भाषा के बारे में बात कर रहे थे, भाषा के प्रकारों की बात कर रहे थे, तो अपने हिंदी में भाषा के तीन प्रकार होते हैं मूल रूप से। पहली भाषा होती है वो अपनी होती है मौखिक भाषा। कौन सी भाषा? मौखिक। इसमें जो ये मौखिक शब्द है, मौखिक शब्द में मुख शब्द में एक प्रत्यय जोड़ने से बना है। मौखिक शब्द में मुख शब्द में एक प्रत्यय जोड़ने से बना है, जिसमें मौखिक शब्द का यदि शाब्दिक अर्थ पूछे तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है मुख से संबंधित। किससे संबंधित? मुख से जो संबंधित है उसे अपन मौखिक भाषा होती है। अगर मौखिक भाषा की परिभाषा की बात करें तो मौखिक भाषा की परिभाषा है कि एक दूसरे से बोलकर आपस में अपन विचार विनिमय करते हैं, उसे ही अपन क्या कहते हैं? मौखिक भाषा कहते हैं। अगर मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई की बात करें तो मौखिक भाषा की जो सबसे छोटी इकाई है वो होती है अपनी ध्वनि। क्या होती है? ध्वनि। ध्वनि किसे कहते हैं? कि अपने मुंह से निकले हुए जो अस्पष्ट वाक चिन्ह होते हैं उसे ही अपन क्या कहते हैं? ध्वनि कहते हैं। इसके बाद अपन बात करते हैं लिखित भाषा की। जो लिखित शब्द है वो लिख धातु में, कौन सी धातु में? लिख धातु में इत प्रत्यय जोड़ने से बना है। लिखित शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है लेखन से संबंधित। लिखित शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है लेखन से संबंधित। यानी इसमें लिखित शब्द की यदि अपन बात करें कि लिखित भाषा किसे कहते हैं, कि जब हम लिखकर जब हम लिखकर एक दूसरे से आपस में विचार विनिमय करते हैं तो वो अपनी कौन सी भाषा हो गई? लिखित भाषा हो गई। इसके बाद अपन बात करते हैं सांकेतिक भाषा की। सांकेतिक भाषा का मतलब है कि जब बालकों को संकेतों के माध्यम से विचार विनिमय किया जाता है। जैसे अपन सड़क पर चलते हुए लाल बत्ती को देखकर बत्ती पर रुक जाते हैं और हरी बत्ती को देखकर अपन चलते हैं, तो वो कौन सी भाषा है? सांकेतिक भाषा है। लेकिन जो अध्यापक की तैयारी कर रहे हैं, चाहे 1st grade 2nd grade, उनको पता है कि अपन जो साइकोलॉजी में पढ़ते हैं वो शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत है पावलोव का। तो जो पावलोव का शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत है वो भी आपकी सांकेतिक भाषा पर आधारित है, क्योंकि जो पावलोव का जो कुत्ता था वो उस घंटी को एकमात्र संकेत मान रहा था और संकेत के आधार पर उसने लार टपका रहा था। इसलिए कहने का मतलब है कि अगर साइकोलॉजी के अनुसार देखें तो अपना जो पावलोव का सिद्धांत है वो भी अपना सांकेतिक भाषा पर ही आधारित है। जैसे मान लो अपन बात करते हैं कि जो मूक बधिर बालक होते हैं, जैसे गूंगे बहरे बालक, मूक बधिर बालक होते हैं, उन बालकों को पढ़ाने के लिए भी अपने हिंदी में कौन सी भाषा का प्रयोग किया जाता है? सांकेतिक भाषा का प्रयोग किया जाता है। यदि अपन भाषा के आगे बात करते हैं कि हिंदी मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई है, वो मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई है वो है ध्वनि। क्या है? ध्वनि। लेकिन लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई आपका वर्ण। अब अपन बात करते हैं वर्ण क्या है, ठीक है, आपकी ध्वनि क्या है।
अपने सामने शब्द लिखे हुए, पहला शब्द है ध्वनि। ध्वनि किसे कहते हैं? तो सबसे पहले इसकी परिभाषा है कि मुखारविंद से निकले हुए जो अस्पष्ट वाक चिन्ह होते हैं उसे अपन क्या कहते हैं? ध्वनि कहते हैं। जो ध्वनि है वो मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई है। सेकंड नंबर पे बात करते हैं वर्ण, कि वर्ण किसे कहते हैं? कि ध्वनि के लिखित रूप को ही अपन क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। ध्वनि के लिखित रूप को ही क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। जैसे मान लो आपने बोला क, ये मैंने लिख दिया ये क, तो ये क अपना क्या है? वर्ण है। क क्या है? वर्ण है। तो ध्वनि के लिखित रूप को वर्ण कहते हैं। ध्वनि किसे कहते हैं? मुखारविंद से निकले हुए जो अस्पष्ट वाक चिन्ह होते हैं, इन अस्पष्ट वाक चिन्हों को अपन क्या कहते हैं? ध्वनि कहते हैं। इसके बाद अगला अपने सामने लिखा हुआ शब्द। शब्द किसे कहते हैं? कि दो या दो से अधिक वर्णों के परस्पर मेल को अपन क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। ठीक है, अनेक प्रकार के शब्दों से मिलकर अपना क्या बनता है? वाक्य बनता है। क्या बनता है? वाक्य। तो कहने का मतलब है कि ध्वनि के लिखित रूप को वर्ण कहते हैं। ठीक है, दो या दो से अधिक वर्णों के परस्पर मेल को शब्द कहते हैं। अगर वाक्य की परिभाषा पूछे कि वाक्य किसे कहते हैं, तो इसकी वाक्य की परिभाषा है कि दो या दो से अधिक शब्दों के परस्पर मेल को क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। भाई जैसे अपना उदाहरण आ गया, ध्वनि आ गई रे, ये मैंने रे लिख दिया, रे आपका क्या है? वर्ण। इसमें दो वर्ण मिलाया, ये शब्द बन गया आपका राम। राम क्या बन गया? शब्द बन गया। लेकिन इसमें दो या दो से अधिक अपन शब्द मिलाएंगे तो वाक्य बन जाएगा। जैसे अपना उदाहरण है, राम जयपुर जाता है, राम जयपुर जाता है, तो ये आपका क्या हो गया? वाक्य हो गया। तो कहने का मतलब यह है कि मुखारविंद से निकले हुए जो अस्पष्ट वाक्य चिन्ह उसे ध्वनि कहते हैं। ध्वनि के लिखित रूप को ही वर्ण कहते हैं। दो या दो से अधिक वर्णों के परस्पर मेल को शब्द कहते हैं और दो या दो से अधिक शब्दों के परस्पर मेल को क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। लेकिन अपना क्वेश्चन ये पूछे कि दो या दो से अधिक वर्णों के समूह को क्या कहते हैं, तो दो या दो से अधिक वर्णों के समूह को कहते हैं वर्णमाला। क्या कहते हैं? वर्णमाला। क्या कहते हैं? वर्णमाला। अब अपन बात करते हैं वर्ण की, अपना वर्ण क्या है क्या नहीं है। देखो वर्ण से पहले अपन बात करते हैं, वर्ण से पहले एक अपना शब्द आता है व्याकरण। क्या आता है? व्याकरण। तो अपने सामने शब्द लिखा हुआ है व्याकरण। अगर अपन व्याकरण शब्द के टुकड़े करें कि व्याकरण क्या है क्या नहीं है, तो व्याकरण शब्द में सबसे पहले तो अपन बात करें कि व्याकरण शब्द में यदि अपने को संधि पूछे तो व्याकरण शब्द में संधि होती है अपनी यण संधि। कौन संधि होती है? यण संधि। व्याकरण शब्द में यण संधि होती है। अगर इसके अपन टुकड़े करें तो अपने यण संधि का नियम यह है कि ये व और र, इन वर्णों से पहले अगर कोई आधा वर्ण आ जाता है तो ये तो आपका ई ई में बदल जाता है, व उ उ में बदल जाता है और र आपका री में बदल जाता है। तो यहाँ ये से पहले आधा वर्ण आ रहा है तो ये ई में बदल जाएगा। तो इसका अगर अपन तोड़ेंगे, संधि विच्छेद करेंगे तो इसमें वी आ जाएगा, आर आपका आ जाएगा, इसमें आपका जो मूल शब्द होगा वो आ जाएगा करण। यानी कहने का मतलब यह है कि व्याकरण शब्द में वि उपसर्ग है, व्याकरण शब्द में एक तो वि उपसर्ग है, एक आ उपसर्ग है और आपका इसमें सार्थक शब्द है करण। यदि अपन करण के भी टुकड़े करें तो इसमें से अपन धातु निकाल देंगे, क्री धातु, तो इसका प्रत्यय हो जाएगा अन्न प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? अन्न प्रत्यय। यानी व्याकरण शब्द वी प्लस आ उपसर्ग, क्री धातु और अन्न प्रत्यय से मिलकर बना है। लेकिन अपना क्वेश्चन ये है कि व्याकरण कहते किसे हैं, व्याकरण की परिभाषा क्या होती है, व्याकरण किसे कहते हैं? तो भैया व्याकरण की परिभाषा है कि वह शास्त्र जिसके द्वारा शुद्ध लिखना, शुद्ध पढ़ना और शुद्ध बोलना सीखते हैं उसे अपन व्याकरण कहते हैं। वह शास्त्र जिसके द्वारा शुद्ध लिखना, शुद्ध पढ़ना और शुद्ध बोलना सीखते हैं उसे व्याकरण कहते हैं। अपने हिंदी में यदि व्याकरण के अंगों की बात करें तो व्याकरण के तीन अंग होते हैं। कितने अंग होते हैं? व्याकरण के तीन अंग होते हैं। व्याकरण के तीन अंग होते हैं। सबसे पहला अंग की बात करें तो व्याकरण का पहला अंग होता है वर्ण, वर्ण। इसके बाद व्याकरण का दूसरा अंग होता है वो शब्द, दूसरा अंग होता है शब्द, और तीसरा होता है आपका वाक्य। यानी कहने का मतलब यह है कि व्याकरण के तीन अंग होते हैं, एक आपका वर्ण होता है, दूसरा शब्द होता है और तीसरा होता है आपका वाक्य। ठीक है, सबसे पहले अपन बात करते हैं वर्ण की। किसकी बात करते हैं? वर्ण की। वर्ण से पहले अपन सबसे पहले अगर अपन बात करें, क्वेश्चन अपने को पूछे कि वर्ण से पहले अपने एक सामने एक शब्द था जो अभी अपन पढ़ चुके, ध्वनि। तो ध्वनि के लिखित रूप को क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। या भाषा के सबसे छोटे रूप को, या भाषा के सबसे छोटी इकाई को भी क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। आपको क्वेश्चन पूछे कि भाषा की सबसे छोटी इकाई, भाषा की, भाषा की सबसे, सबसे छोटी इकाई, भाषा की सबसे छोटी इकाई। तो भैया भाषा की सबसे छोटी इकाई है वो है आपका वर्ण। क्या है भाषा की सबसे छोटी इकाई? वर्ण। यदि आपको मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो वो आपकी क्या है? ध्वनि। लेकिन केवल आपको लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे, कौन सी भाषा की? लिखित भाषा की। तो लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई भी क्या है आपका? वर्ण है। ठीक है, तो मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है, लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या आपका? वर्ण है। लेकिन अपने को क्वेश्चन पूछे अर्थ के आधार पर, किसके आधार पर? अर्थ के आधार पर। यदि अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो अर्थ के आधार पर भाषा की छोटी इकाई है वो आपका है शब्द। क्या है? शब्द। अर्थ निकलता वो शब्द का निकलता, वर्ण का कोई अर्थ नहीं निकलता है। जैसे आपने लिख दिया र, तो इस र को अपन र ही बोलेंगे, लेकिन अगर अपन शब्द लिख दिए राम, तो राम एक व्यक्ति का नाम है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, राम एक वचन है, राम पुल्लिंग होता है, इसलिए इसका अर्थ निकलता है। इसलिए अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे अर्थ के आधार पर, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई है वो शब्द है। लेकिन अपने को क्वेश्चन पूछे कि भाषा की पूर्णतः इकाई, भाषा की पूर्णतः इकाई, तो भाषा की अगर अपने को पूर्णतः इकाई या पूर्ण इकाई पूछे तो वो आपका क्या है? वाक्य है। क्या है? वाक्य है। तो आपको इन फैक्ट क्वेश्चनों को अच्छी तरह याद रखना है। अगर मौखिक भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो ध्वनि बताना है, अगर भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो वर्ण बताना है, लिखित भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो भी वर्ण बताना है, अर्थ के आधार पर भाषा की सबसे छोटी इकाई पूछे तो वो आपका क्या है? शब्द है। और यदि भाषा की पूर्ण इकाई या पूर्णतः इकाई पूछे तो वो आपका क्या है? वाक्य है। क्या है? वाक्य। अब अपन सबसे पहले वर्ण की बात करते हैं। वर्ण की अपन परिभाषा पूछें तो वर्ण की परिभाषा है, पहली परिभाषा तो ये हो गई वर्ण की कि वे वे वर्ण वे वर्ण या अपन ऐसे बोल सकते हैं कि ध्वनि के लिखित रूप को, किसके लिखित रूप को? ध्वनि के लिखित रूप को क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। या भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है उसे भी अपन क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। अब बात करते हैं अपन वर्ण के प्रकारों की या वर्ण के भेदों की। तो अपने हिंदी में यदि अपन वर्ण, अब अपन मेन चीज अपने मेन टॉपिक पे चलते हैं, वर्ण के बारे में बात करेंगे, वर्ण में क्या क्या है। अब अपन बात करते हैं वर्ण के बारे में। देखो वर्ण में सबसे पहले वर्ण के प्रकार की बात करते हैं। तो अपने हिंदी में वर्ण के यदि प्रकार पूछे तो वर्ण के दो प्रकार होते हैं। वर्ण के कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार, जिसमें एक नंबर पे तो आता आपका स्वर और सेकंड नंबर पे आता आपका व्यंजन। एक नंबर पे स्वर और दो नंबर पे आता अपना व्यंजन। यानी वर्ण के दो भेद होते हैं, एक तो स्वर होता है, दूसरा होता है व्यंजन। अब क्वेश्चन अपना पूछता है कि स्वर क्या होता है और व्यंजन क्या होता है। वर्ण की परिभाषा पढ़ लिए, वर्ण के दो भेद होते हैं, एक तो स्वर होता है और दूसरा क्या होता है अपना व्यंजन। स्वर किसे कहते हैं? तो स्वर की परिभाषा है कि वे वर्ण, स्वर को भी वर्ण बोल सकते हैं, व्यंजन को भी अपन वर्ण बोल सकते हैं। तो अपन स्वर की परिभाषा हो गई कि वे वर्ण जिनका उच्चारण वे वर्ण जिनका उच्चारण मुंह से वायु बिना बाधित होती हुई बाहर निकलती है, ठीक है, या वे वर्ण जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है, वे वर्ण जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है उसे अपन क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। यानी वे वर्ण जिनका उच्चारण करने पर अपने मुंह से कोई वायु बिना बाधित होती हुई स्वतंत्र रूप से बाहर निकलती है उसे अपन क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। यदि हिंदी में अगर अपन स्वरों की बात करें तो अपनी हिंदी की जो लिपि है वो कौन सी है? देवनागरी लिपि। कौन सी लिपि है? देवनागरी लिपि। तो हिंदी में देवनागरी लिपि के अनुसार स्वरों की यदि संख्या पूछे तो स्वरों की संख्या होती है ग्यारह।
कितनी होती है? ग्यारह। हिंदी में देवनागरी लिपि के अनुसार, कौन सी लिपि के अनुसार? देवनागरी लिपि के अनुसार स्वरों की संख्या होती है ग्यारह। अब देखो ग्यारह कौन कौन से स्वर होते हैं, जैसे आपका आ गया ए, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आई, ओ, औ। तो ये अपने देवनागरी लिपि के अनुसार स्वरों की संख्या कितनी हो गई? ग्यारह। ए, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आई, ओ और औ। तो देवनागरी लिपि के अनुसार मूल रूप से स्वरों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह। लेकिन इन ग्यारह स्वरों के अलावा अपने हिंदी में एक स्वर और होता है, वो होता है अपने हिंदी में आगत या गृहीत स्वर। आगत या गृहीत स्वर। भैया जो आगत और गृहीत स्वर होता है वो अपना एक होता है, वो होता है अपना ओ। कौन सा स्वर होता है? ओ। इस ओ स्वर का प्रयोग किया जाता है वो अपने अंग्रेजी भाषा के शब्दों में किया जाता है, और सभी स्वरों स्वरों का प्रयोग है वो हिंदी भाषा में होता है, लेकिन अपना एक स्वर है वो है आगत और गृहीत स्वर। इस ओ स्वर, आगत और गृहीत स्वर ओ स्वर है, इसका प्रयोग अंग्रेजी भाषा के शब्दों में किया जाता है। जैसे अपन इनके अंग्रेजी भाषा के कौन कौन से शब्द आते हैं, जैसे अपन लिखते हैं ऑफिस, कौन सा शब्द लिखते हैं? ऑफिस। जैसे अपन लिखते हैं हॉस्पिटल, क्या लिखते हैं? हॉस्पिटल। जैसे अपन लिखते हैं हॉस्पिटल, ठीक है। जैसे अपन लिखते हैं नॉलेज, क्या लिखते हैं? नॉलेज। जैसे अपन लिखते हैं कॉलेज, क्या लिखते हैं? कॉलेज। तो इन शब्दों में अपन कौन से शब्द का प्रयोग कर रहे हैं? अपन इसमें कौन से वर्ण का प्रयोग कर रहे हैं? इसमें अपन स्वर का प्रयोग कर रहे हैं, वर्ण का प्रयोग कर रहे हैं। आगत और गृहीत स्वर, जो आपका आगत और गृहीत स्वर एक ही होता है वो कौन सा स्वर होता है? अपना ओ स्वर होता है। तो आपको याद रखना है अपने हिंदी की जो लिपि है वो देवनागरी लिपि है, और देवनागरी लिपि के अनुसार हिंदी में स्वरों की संख्या ग्यारह मानी गई है। लेकिन इस ग्यारह स्वरों के अलावा अपने हिंदी में एक आगत और गृहीत स्वर होता है, जिस आगत और गृहीत स्वर होता है वो अपना होता है ओ स्वर, जिसका प्रयोग अधिकतर अंग्रेजी भाषा के शब्दों में ही किया जाता है, उसका प्रयोग हिंदी भाषा में नहीं किया जाता है, लेकिन फिर भी हिंदी भाषा में इसको आगत और गृहीत स्वर माना गया है। इसके बाद अपन स्वर की परिभाषा पढ़े, स्वरों के संख्या पढ़े कि स्वरों की संख्या कितनी होती है, ग्यारह। अब अपन बात करते हैं अपने हिंदी में स्वरों के प्रकारों की, जो अलग अलग आधार पर अलग अलग प्रकार बताए गए हैं। देखो अपन प्रकारों में सबसे पहले एक नंबर पे अपन पहला प्रकार पढ़ेंगे, वो अपन पढ़ेंगे उच्चारण में, उच्चारण में लगने वाले, उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर, समय के आधार पर, आधार पर स्वरों के, स्वरों के तीन प्रकार होते हैं, तीन प्रकार होते हैं, तीन प्रकार होते हैं। उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वरों के प्रकार पूछे तो कितने होते हैं? तीन प्रकार। उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वरों के कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार। देखो तीन प्रकार कौन कौन से होते हैं। सबसे पहले एक नंबर पे पढ़ेंगे, वो अपन पढ़ेंगे ह्रस्व स्वर। ह्रस्व स्वर, इन्हीं ह्रस्व स्वरों को अपन क्या बोलते हैं? लघु स्वर। क्या बोलते हैं भैया? लघु स्वर। ह्रस्व स्वर या लघु स्वर, ह्रस्व स्वर या ह्रस्व स्वर या लघु स्वर, लघु स्वर, या इसी को ही अपन बोलते हैं मूल स्वर, मूल स्वर। सेकंड नंबर पे आते हैं दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर या गुरु स्वर, दीर्घ स्वर या गुरु स्वर। और थर्ड नंबर पे आते हैं, वो आते हैं अपने प्लुत स्वर, प्लुत स्वर, प्लुत स्वर। तो उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर यदि अपन स्वरों की बात करें तो अपने हिंदी में स्वरों के तीन प्रकार होते हैं। सबसे पहले अपन बात करें वो पहला स्वर अपना ह्रस्व स्वर, जिसको अपन लघु स्वर भी कहते हैं, मूल स्वर भी कहते हैं। दूसरा है दीर्घ स्वर, जिसको अपन गुरु स्वर भी। अगर अपन बात करें तो लघु का विलोम शब्द होता है वो गुरु ही होता है, और ह्रस्व का विलोम शब्द दीर्घ होता है। ह्रस्व का विलोम शब्द क्या होता है? दीर्घ, क्योंकि विलोम शब्द जिस भाषा का होता है उसी का ही होता है, ठीक है ना। विपरीतार्थक शब्द विलोम शब्द अपन पढ़ते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं ह्रस्व स्वर या लघु स्वर या मूल स्वर की, कि वे स्वर जिनके उच्चारण करने में कम समय लगता है, ठीक है। जैसे अपन मान लो किसी भी स्वर का यदि उच्चारण करते हैं, उसके उच्चारण करने में कम समय लगता है, उसे अपन ह्रस्व स्वर, लघु स्वर या उसको अपन क्या कहते हैं, मूल स्वर कहते हैं। कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे अपन ह्रस्व स्वर, लघु स्वर और मूल स्वर कहते हैं। यदि हिंदी में लघु स्वरों की बात करें तो लघु स्वरों की संख्या होती है भैया चार। चार कौन कौन से होते हैं? अ, ई, उ और री। यानी कहने का मतलब है आपका अ आ गया, आपकी छोटी आ गई, छोटा उ आ गया और री आ गई। ये चार अपने कौन से स्वर होते हैं? लघु स्वर या ह्रस्व स्वर होते हैं। तो इनकी परिभाषा क्या हो गई लघु स्वरों की, कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे अपन ह्रस्व स्वर कहते हैं। अपन इनको अगर संस्कृत के हिसाब से देखें तो इनको एकमात्रिक स्वर भी कहते हैं। क्या कहते हैं भैया?
एकमात्रिक स्वर। अगर एकमात्रिक स्वर पूछे तो वो कौन से स्वरों को कहते हैं? ह्रस्व स्वरों को कहते हैं, लघु स्वरों को कहते हैं। लेकिन अपने हिंदी में यदि मूल स्वरों की बात करें तो अपने हिंदी में मूल स्वरों की संख्या भी कितनी होती है? चार। चाहे अपने को लघु स्वर पूछे, चाहे ह्रस्व स्वर पूछे, चाहे मूल स्वर पूछे, अपने को कितने बताना? चार। चाहे एकमात्रिक स्वर पूछे तो एकमात्रिक स्वरों की संख्या भी कितनी होती है? चार ही होती है। ठीक है, इसके बाद अपन सेकंड नंबर पर बात करते हैं दीर्घ स्वर। दीर्घ स्वर की परिभाषा क्या है कि वे वर्ण जिनका उच्चारण करने पर लघु स्वर से दुगना समय लगता है। कहने का मतलब है लघु स्वर में तो कम समय लगता है, लेकिन वे स्वर जिनका उच्चारण करने में लघु स्वर से दुगना समय लगता है वो अपने कौन से स्वर कहलाते हैं? दीर्घ स्वर या गुरु स्वर कहलाते हैं। ठीक है, अगर हम हिंदी में दीर्घ स्वर या गुरु स्वरों की बात करें तो इनकी संख्या कितनी होती है? सात। कितनी होती है? सात। जैसे अपने आ जाएगा, एक तो ए का आ दीर्घ आ हो जाएगा, छोटी की दीर्घ बड़ी हो जाएगी, ठीक है, छोटा ऊ का दीर्घ क्या हो जाएगा? बड़ा ऊ। लेकिन री का जो दीर्घ रूप है उसका प्रयोग अपने हिंदी में नहीं किया जाता, उसका प्रयोग संस्कृत में किया जाता है। तो ए, आ, ई, उ। इसके बाद बात करते हैं अपन ए, सॉरी, इसके बाद बात करते हैं ए, आई, ओ, औ। ये संख्या कितनी हो गई अपनी? सात। तो ये सात कौन से स्वर होते हैं अपने? दीर्घ स्वर या गुरु स्वर। लेकिन क्वेश्चन अपना ये आता है कि यदि अपने को हिंदी में पूछे कि हिंदी में संधि स्वरों की संख्या, कौन से स्वरों की? संधि स्वरों की संख्या, या अपन बोल सकते हैं संयुक्त स्वरों की संख्या। कौन से स्वरों की संख्या? संयुक्त स्वरों की संख्या। अगर संधि स्वर या संयुक्त स्वरों की संख्या पूछे तो भैया इनकी संख्या भी कितनी होती है? सात। यानी कहने का मतलब यह है कि जो अपने दीर्घ स्वर हैं, गुरु स्वर हैं, उनको अपन संधि स्वर या संयुक्त स्वर भी कह सकते हैं। संधि स्वर या क्या कह सकते हैं? संयुक्त स्वर भी कह सकते हैं। तो आपको याद रखना है कि अगर हिंदी में आपको संधि स्वरों की संख्या पूछे तो कितनी बताना है? सात। या संयुक्त स्वरों की संख्या पूछे तो भी कितनी बताना है? सात। लेकिन इसके बाद अपना एक क्वेश्चन और आता है कि जो ये अपने संधि स्वर हैं उनको जाति के आधार पर, किसके आधार पर? जाति के आधार पर। इसको जाति के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? दो भागों में। किसके आधार पर? जाति के आधार पर। यानी कहने का मतलब यह है कि संधि स्वरों को जाति के आधार पर, किसके आधार पर? जाति के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, जिसमें एक नंबर पे तो अपने स्वर आते हैं, वो भैया आते हैं सजातीय स्वर। कौन से स्वर आते हैं? सजातीय स्वर। और सेकंड नंबर पे आते हैं, वो आते हैं विजातीय स्वर। कौन से स्वर आते हैं? विजातीय स्वर। क्वेश्चन क्या पूछेगा जाति के आधार पर दीर्घ स्वरों या संधि स्वरों को कितने भागों में बांटा गया है? तो आपको याद रखना दो भागों में बांटा गया है, एक तो अपना सजातीय स्वर और दूसरा कौन सा है? विजातीय स्वर। सजातीय स्वर किसे कहते हैं? कि वे स्वर जो समान जाति के स्वरों से बने हैं। कौन सी जाति से? वे स्वर जो समान जाति के स्वरों से बने हैं उसे अपन सजातीय स्वर कहते हैं। अब देखो ये अपने स्वरों की संख्या, यहाँ अपन दीर्घ स्वरों की संख्या सात पढ़े तो अपने देखो सजातीय स्वर एक तो आ हो गया, एक बड़ी ई हो गई और एक अपना बड़ा उ हो गया। यानी वे स्वर जिन जो समान जाति के स्वरों से मिलकर बने। कैसे बने समान जाति से? जैसे आपका ए प्लस ए, ए और ए मिलकर क्या बन गया? आ। ए और ए मिलकर क्या बन गया? आ। यदि अपनी ई प्लस ई मिलकर क्या बन गई? बड़ी ई। ई और ई मिलकर क्या बन गई अपनी? बड़ी ई, ठीक है। या फिर आपका उ प्लस उ मिलकर क्या बन गया? बड़ा उ। उ प्लस उ मिलकर क्या बन गया? बड़ा उ, ठीक है। तो ये तीन अपने स्वर होते हैं, ये तीन स्वर होते हैं वो आपके सजातीय स्वर होते हैं कि वे स्वर जो समान जाति के स्वरों से मिलकर बने हैं उसे अपन सजातीय स्वर कहते हैं। यदि अपन विजातीय स्वरों की बात करें कि विजातीय स्वर किसे कहते हैं कि वे स्वर जो भिन्न जाति के स्वरों से मिलकर बने हैं। कौन सी जाति से? भिन्न जाति के। अब अपन विजातीय स्वरों की बात करते हैं, एक मिनट देखो, विजातीय स्वर, विजातीय स्वर कि वे स्वर जो भिन्न जाति के स्वरों से मिलकर बने वो कौन से स्वर कहलाते हैं? विजातीय स्वर। अपने हिंदी में विजातीय स्वरों की संख्या पूछे तो भैया इनकी संख्या होती है चार। कितनी संख्या होती है? चार। अब विजातीय स्वर कौन कौन से होते हैं अपने? विजातीय स्वर में जैसे अपना ए हो गया, क्या हो गया? ए, इसको बोलते हैं आई। ये आपका ओ हो गया, क्या हो गया? ओ। एक आपका हो गया औ, क्या हो गया? औ। यानी विजातीय स्वरों की संख्या होती है चार, जिसमें ए, तो एक की बात करें तो एक किससे मिलकर बना है भैया? ए मिलकर बना है ए प्लस ई, ए और ई मिलकर क्या बना है? ए। अब देखो उधर तो अपन दोनों समान स्वर थे, ए प्लस ए मिलकर आ बना है, छोटी से छोटी मिलकर बड़ी ई बनी है, ठीक है, छोटा और छोटा उ मिलकर बड़ा उ बना है, ठीक है। लेकिन इधर अपन अलग अलग भिन्न जातियों के स्वर पढ़ रहे हैं। देखो ये तो यहाँ तो आ आ रहा है, यहाँ ई आ रही है, तो दोनों भिन्न जाति के स्वर हैं, इसलिए इनको कौन से स्वर कहते हैं? विजातीय स्वर। ए हो गया। यदि आई की बात करें तो आई किससे मिलकर बनी है? ए प्लस ए, ए और ए से मिलकर क्या बनी है अपनी? आई। ए और ए से मिलकर क्या बनी है? आई। यदि अपन ओ की बात करें तो ए और उ, ए और उ, उ से मिलकर क्या बना आपका? ओ बना है। यदि औ की बात करें तो ए प्लस ओ, ए प्लस ओ, ए और ओ से मिलकर क्या बना अपना? औ बना है। यानी ये चारों वर्ण है, ये चारों स्वर है, वो भिन्न जाति के स्वरों से मिलकर बने हैं। कौन सी जाति से? भिन्न जाति से, इसलिए इनको कौन से स्वर कहते हैं अपन? विजातीय स्वर कहते हैं। तो आपको याद रखना है उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वरों के तीन प्रकार थे। उसमें अपन पहला प्रकार पढ़े, वो पढ़े ह्रस्व स्वर, जिनको लघु स्वर भी कहते हैं, जिनको मूल स्वर भी कहते हैं।
इनको कौन से एकमात्रिक स्वर भी कहते हैं। अगर इनकी संख्या पूछे तो इनकी संख्या कितनी होती है? चार होती है। कितनी होती है? चार, जिसमें आपका ए, ई और उ, ए, ई और उ, ये चारों अपने कौन से स्वर होते हैं? ह्रस्व स्वर। इसके बाद अपन बात कर रहे थे दीर्घ स्वरों की, कि दीर्घ स्वरों की संख्या कितनी होती है। तो दीर्घ स्वरों की संख्या की बात करें तो संख्या तो सात होती है, लेकिन आपके जो दीर्घ स्वर है इन्हीं को अपन गुरु स्वर कहते हैं। इन्हीं को क्या कहते हैं? गुरु स्वर कहते हैं। ठीक है, इन्हीं स्वरों को अपन संधि स्वर कहते हैं, इन्हीं को संयुक्त स्वर कहते हैं। अगर अपने को हिंदी में पूछे कि हिंदी में संयुक्त स्वरों की संख्या कितनी होती है? सात। या संधि स्वरों की संख्या कितनी होती है? सात। या दीर्घ स्वरों की संख्या कितनी होती है? सात। या गुरु स्वरों की संख्या कितनी होती है? सात। लेकिन फिर अपने ये संधि स्वर को जाति के आधार पर, ठीक है, जाति के आधार पर अपन दो भागों में बांटते हैं, जिसमें दो भागों में से एक नंबर पे अपन पहले पढ़ चुके हैं सजातीय स्वर। कौन सा स्वर है? एक नंबर पे सजातीय स्वर, जो सजातीय स्वरों की संख्या तीन होती है, जो अपन अभी पढ़ चुके, जैसे आ हो गया, बड़ी हो गई और बड़ा उ हो गया। ठीक है, ये तीन स्वर अपने सजातीय स्वर होते हैं और चार स्वर अपने कौन से होते हैं? विजातीय। तो अपन ये पहला प्रकार ह्रस्व स्वर पढ़े, दूसरा दीर्घ पढ़े, अब अपन तीसरा प्रकार पढ़ेंगे, वो अपन पढ़ेंगे प्लुत स्वर। कौन से स्वर? प्लुत स्वर। देखो अपना टॉपिक था उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वरों के तीन प्रकार, उसमें अपन दो प्रकार पढ़ चुके हैं। अब अपन तीसरा प्रकार पढ़ेंगे, वो अपना तीसरा प्रकार था प्लुत स्वर। प्लुत स्वर, प्लुत स्वर, प्लुत स्वर किसे कहते हैं? सबसे पहले अपन पढ़े मूल स्वर किसे कहते हैं। मूल स्वर या ह्रस्व स्वर या अपना लघु स्वर, कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे अपन लघु स्वर कहते हैं, और वे स्वर जिनका उच्चारण करने में लघु स्वर से दुगना समय लगता है उसको अपन दीर्घ स्वर या गुरु स्वर कहते हैं। तीसरा है प्लुत स्वर, कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में लघु स्वर से तिगुना समय लगता है, इसलिए इसको कौन सा स्वर कहते हैं? प्लुत स्वर कहते हैं, और इसको त्रिमात्रिक स्वर भी कहते हैं, त्रिमात्रिक स्वर। तो आपको याद रखना है, सबसे पहले एक मात्रिक स्वर, दूसरा अपन दीर्घ स्वर, द्विमात्रिक स्वर, और तीसरा प्लुत स्वर कौन सा हो गया? त्रिमात्रिक स्वर। अब परिभाषा की बात करें कि प्लुत स्वर कहते किसे हैं, ठीक है, प्लुत स्वर का प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो भैया इसका प्रयोग अपन दो जगह करते हैं, दो जगह किया जाता है। सबसे पहले इसका प्रयोग करते हैं अगर किसी व्यक्ति को दूर से बुलाया जाता है, किसी व्यक्ति को दूर से बुलाया जाता है तो अपन उस स्वर पर ज्यादा बल देते हैं, ठीक है, वो कौन सा स्वर होगा? प्लुत स्वर। या सेकंड नंबर पे बात करें तो अपने जो संस्कृत में है, जो अपन संस्कृत में मंत्र उच्चारण करते हैं, मंत्र उच्चारण, संस्कृत में मंत्रों का जो उच्चारण किया जाता है वो भी आपका कौन सा स्वर होता है? प्लुत स्वर होता है। वो भी कौन सा स्वर होता है? प्लुत स्वर। जो संस्कृत में मंत्रोच्चारण में अपने प्लुत स्वर होता है वो एक ही होता है। जैसे अपन बोलते हैं ओम, कौन सा है? ओम। तो अपने हिंदी में प्लुत स्वर एक ही होता है, वो अपना प्लुत स्वर कौन सा होता है? ओम होता है। कौन सा होता है? ओम। तो ये अपन प्रकार पढ़े थे आज। सबसे पहला प्रकार पढ़े थे वो अपन पढ़े थे उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर जो अपने स्वरों के तीन प्रकार थे। सबसे पहला प्रकार पढ़े अपन ह्रस्व स्वर या लघु स्वर या मूल स्वर। दूसरा प्रकार पढ़े दीर्घ स्वर, गुरु स्वर, संधि स्वर या संयुक्त स्वर। तो ह्रस्व स्वरों की संख्या चार और संधि स्वरों की संख्या सात। संधि स्वरों को जाति के आधार पर दो भागों में बांटे, एक तो सजातीय स्वर और दूसरा अपना विजातीय स्वर। एक तो सजातीय स्वर, दूसरा अपना विजातीय स्वर। एक सजातीय स्वर, दूसरा अपना विजातीय स्वर। सजातीय स्वर किसे कहते हैं कि वे स्वर जो समान जाति के स्वरों से मिलकर बने हैं उसे सजातीय स्वर, और जो भिन्न जाति के स्वरों से मिलकर बने हैं वो कौन से हो गए अपने विजातीय स्वर। और थर्ड नंबर पे अपन प्लुत स्वर पढ़े, जिसको त्रिमात्रिक स्वर भी कहते हैं कि वे स्वर जिनके उच्चारण करने में लघु स्वर से तीन गुना समय लगता है उसे त्रिमात्रिक स्वर या प्लुत स्वर कहते हैं। इसका प्रयोग केवल अपन हिंदी में दो ही जगह करते हैं, एक तो किसी व्यक्ति को दूर से बुलाने में और सेकेंड नंबर पर संस्कृत के मंत्र उच्चारण में अपना प्लुत स्वर एक होता है, वो कौन सा होता है? ओम। कौन सा होता है? ओम। अब अपन अगला प्रकार पढ़ेंगे, वो आगे प्रकार पढ़ेंगे जीवा में, जीवा की स्थिति के आधार पर स्वरों के तीन प्रकार होते हैं। उच्चारण में अगला प्रकार पढ़ेंगे अपन सेकंड नंबर पे, जिह्वा की, जिह्वा की स्थिति के, जिह्वा की स्थिति के आधार पर, आधार पर स्वरों के, स्वरों के तीन प्रकार होते हैं, तीन प्रकार होते हैं। देखो इससे पहले अपन उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर तीन प्रकार पढ़े। अगला अपन पढ़ेंगे स्वरों के प्रकार में जीवा की स्थिति के आधार पर स्वरों के तीन प्रकार होते हैं। इसमें सबसे पहला प्रकार पढ़ेंगे वो अपन पढ़ेंगे अग्रस्वर, अग्रस्वर। इसके बाद सेकंड नंबर पे पढ़ेंगे अपन मध्य स्वर, मध्य स्वर। और थर्ड नंबर पे पढ़ेंगे वो अपन पढ़ेंगे पश्च स्वर, पश्च स्वर। जीवा की स्थिति के आधार पर स्वरों के तीन प्रकार होते हैं। पहला पढ़ेंगे अग्र स्वर, दूसरा पढ़ेंगे मध्य स्वर और तीसरा पढ़ेंगे पश्च स्वर। यानी अपन अभी पढ़े थे कि अपने हिंदी में देवनागरी लिपि के अनुसार, कौन सी लिपि के अनुसार? देवनागरी लिपि के अनुसार जो स्वरों की संख्या होती है वो ग्यारह होती है। तो जो ग्यारह स्वर होते हैं उन ग्यारह स्वरों को अपनी जीवा की स्थिति के आधार पर अपने को तीन भागों में डिवाइड करना है। ठीक है, तो अपने ग्यारह स्वर कौन कौन से थे? जैसे अपन पढ़े थे ए, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आई, ओ, औ। ये अपने हिंदी में स्वरों की संख्या कितनी हो गई? ग्यारह। कौन सी लिपि के अनुसार? देवनागरी लिपि के अनुसार। तो इन ग्यारह स्वरों को अपने को जीवा की स्थिति के आधार पर तीन भागों में डिवाइड करना है। सबसे पहले है अग्रस्वर। अग्रस्वर की परिभाषा क्या है? कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में अपने जीवा के आगे का भाग सक्रिय रहता है, जीवा के आगे का भाग सक्रिय रहता है, वो कौन से स्वर कहलाते हैं? अग्रस्वर। कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में जीवा के आगे का भाग सक्रिय रहता है वे अग्रस्वर कहलाते हैं। अपने हिंदी में अग्रस्वरों की संख्या होती है वो पांच होती है। वो कौन कौन से होते हैं? ई, ई, ए, आई और ये आपकी री। तो अग्रस्वरों की संख्या कितनी हो गई? पांच। भाई कुल संख्या स्वरों की संख्या ग्यारह होती है, उन ग्यारह में से जो पांच स्वर होते हैं वो कौन से होते हैं? अपने अग्र स्वर होते हैं। ठीक है, इसके बाद सेकंड नंबर पे पढ़ते हैं अपन मध्य स्वर। मध्य स्वर किसे कहते हैं? कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में जीवा के मध्य का भाग सक्रिय रहता है, वे स्वर जिनका उच्चारण करने में जीवा के मध्य का भाग सक्रिय रहता है उसे अपन मध्य स्वर कहते हैं। अपने हिंदी में मध्य स्वर होता है वो भैया एक ही होता है, वो कौन सा होता है? ए। जैसे अपन ए का उच्चारण करते हैं तो ए का उच्चारण अपने जीवा के मध्य के भाग से होता है। जैसे अपन बोलते हैं ए, तो ए का उच्चारण मध्य के भाग से हो रहा है, इसलिए अपने ए को एकमात्र स्वर होता है मध्य स्वर, वो कौन सा होता है? ए। तो पांच तो अपने कौन से स्वर हो गए? अग्र स्वर। इनकी संख्या कितनी हो गई? पांच। यदि अपन मध्य स्वरों की बात करें तो इनकी संख्या होती है एक। अब बाकी बच गए अपने पांच एक छह हो गए, बाकी कितने बच गए? पांच। पांच कौन कौन से बच गए? एक तो आपका बच गया आ, कौन सा बच गया? आ। एक आपका बच गया उ, उ, बड़ा उ, ओ और ये औ, ये पांच आपके कौन से स्वर होते हैं? ये होते हैं अपने पश्च स्वर। तो ये अपना सेकंड प्रकार पढ़े थे। आज अपन स्वरों का दूसरा प्रकार का पहला प्रकार तो अपन पढ़े उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर, जो अपने तीन प्रकार पढ़े, और दूसरा प्रकार पढ़े जीवा की स्थिति के आधार पर स्वरों के कितने प्रकार? तीन प्रकार। उसमें पहला स्वर पढ़े अग्र स्वर, दूसरा पढ़े मध्य स्वर और तीसरा कौन सा पढ़े? पश्च स्वर। अग्र स्वर की परिभाषा क्या थी कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने में जीवा के मध्य का भाग सक्रिय रहता है वो अपना अग्रस्वर, मध्य का भाग आगे का भाग सक्रिय रहता है वो अग्रस्वर, और वे स्वर जिनका उच्चारण करने में जीवा के मध्य का भाग सक्रिय रहता है वो अपने मध्य स्वर कहलाते हैं, और वे स्वर जिनका उच्चारण करने में जीवा के पीछे का भाग सक्रिय रहता है वो कौन से स्वर कहलाते हैं? पश्च स्वर कहलाते हैं। जो अपने हिंदी में पश्च स्वरों की संख्या पांच होती है, मध्य स्वरों की संख्या एक होती है, और आपके अग्र स्वरों की संख्या कितनी होती है? पांच होती है। तो ये अपन आज सेकंड नंबर पे पढ़े थे जीवा की स्थिति के आधार पर स्वरों के प्रकार जो कितने होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। ठीक है, आगे अपन अगला प्रकार पढ़ते हैं। इसी में अगला प्रकार होगा वो अपना होष्ट की आकृति के आधार पर, होष्ट यानी अपनी होठों की आकृति के आधार पर। अगला पढ़ेंगे होष्ट की, होष्ट की आकृति के, होष्ट की आकृति के, आकृति के आधार पर, आधार पर स्वरों के, स्वरों के दो प्रकार होते हैं। होष्ट की आकृति के आधार पर स्वरों के दो प्रकार होते हैं। सबसे पहले उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर तीन प्रकार पढ़े, फिर जीवा की स्थिति के आधार पर अपन तीन प्रकार पढ़े। अब होष्ट की आकृति के आधार पर स्वरों के प्रकार पढ़ेंगे दो। दो में कौन कौन से? एक नंबर पे तो आते हैं अपने वर्ताकार स्वर, वर्ताकार स्वर एक नंबर पे आएंगे वर्ताकार स्वर, और दो नंबर पे आएगा वो अपना आएगा अवर्ताकार स्वर, अवर्ताकार स्वर, अवर्ताकार स्वर। देखो इसमें सबसे पहला वर्ण शब्द आ रहा है अपने सामने वर्त, तो अपने वर्त की आकृति होती है वो गोल होती है। वर्त की आकृति कैसी होती है? गोल। तो वर्ताकार स्वर किसे कहते हैं? अवर्ताकार। तो अपना क्वेश्चन ये आता है यहाँ पर कि होष्ट की आकृति के आधार पर अपने स्वरों के प्रकार पूछे तो वो दो प्रकार होते हैं। उसमें सबसे पहले अपन वर्ताकार स्वर कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने पर अपने होठों की आकृति गोल हो जाती है वो तो कौन से स्वर होंगे? वर्ताकार। जैसे अभी अपन पढ़े थे कि हिंदी में देवनागरी लिपि के अनुसार स्वरों की संख्या ग्यारह होती है, ए, आ, ई, ई।
री, सॉरी, ए आ ई ई उ उ री ए आई ओ औ। हिंदी में देवनागरी लिपि के अनुसार स्वरों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह। इन ग्यारह स्वरों को अपन होस्ट की आकृति के आधार पर दो भागों में डिवाइड करेंगे। तो वर्ताकार स्वर किसे कहते हैं? कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने पर अपनी होठों की आकृति गोल हो जाती है, वो तो अपने वर्ताकार स्वर कहलाते हैं। तो अपने हिंदी में वर्ताकार स्वर होते हैं चार। जैसे आपका आ गया उ, उ, ओ और औ, ये चार तो अपने कौन से स्वर हो गए? वर्ताकार। यानी इन स्वरों का अगर अपन उच्चारण करेंगे तो उच्चारण करने पर अपनी होठों की आकृति गोल हो जाती है, इसलिए इनको कौन से स्वर कहते हैं? वर्ताकार। लेकिन अवर्ताकार स्वर किसे कहते हैं? कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने पर होठों की आकृति गोल नहीं होती है, उसे कौन से स्वर कहते हैं अपन? अवर्ताकार स्वर कहते हैं। तो अपने हिंदी में अवर्ताकार स्वरों की संख्या पूछे तो इनकी संख्या होती है सात। अब सात कौन कौन से रह गए? चार तो इसमें आ गए उ, उ, ओ, औ, ये चार वर्ताकार आ गए, बाकी सात रह गए। जैसे आपका ए आ गया, ए आ ई ई री ए और आई, ये सात आपके कौन से स्वर हो गए? अवर्ताकार स्वर। तो ये आज अपन तीन नंबर पे तीसरा प्रकार पढ़े थे, होस्ट की आकृति के आधार पर स्वरों के दो प्रकार, पहला वर्ताकार स्वर और दूसरा कौन सा? अवर्ताकार स्वर। तो वर्ताकार स्वर की परिभाषा हो गई कि वे स्वर जिनका उच्चारण करने पर होठों की आकृति गोल हो जाती है वो तो वर्ताकार स्वर कहलाते हैं, और वे स्वर जिनका उच्चारण करने पर होठों की आकृति गोल नहीं होती है वो अवर्ताकार स्वर कहलाते हैं। अब आज अपन यहाँ तक पढ़ेंगे, कल अपन आगे नेक्स्ट इसमें अगला प्रकार पढ़ेंगे। ये तीन प्रकार हो चुके हैं। सबसे पहला प्रकार अपन पढ़े उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर तीस तीन प्रकार। उसके बाद अपन पढ़े जीवा की स्थिति के आधार पर तीन प्रकार, अग्रस्वर, मध्यस्वर और पश्चस्वर। और थर्ड नंबर पे पढ़े होस्ट की आकृति के आधार पर स्वरों के दो प्रकार, जिसमें पहला वर्ताकार स्वर और दूसरा अवर्ताकार, जिसमें वर्ताकार स्वरों की संख्या चार होती है और अवर्ताकार स्वरों की संख्या सात होती है। आगे अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.